परिजए बच्चो आज हम लोग सांडिक को जानेंगे सर्व प्रतम मुझे बताओ कि क्या हम एकल मान द्वारा आवियो या मैट्रिक्स को प्रदर्शित कर सकते हैं हाँ सेर कैसे? क्या किसी को नहीं पता? ठीक है मैं तुम्हें बताता हूँ सार्णिक की साहता से एकल मान द्वारा आवियो या मैट्रिक्स को प्रदर्शित कर सकते हैं तो आओ अपने इस अठ्याय में हम सार्णिक के बारे में विस्तार से चर्चा करें उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक आवियो का सार्णिक निकालना सार्णिक के गुण धर्मों का उप्योग करते हुए उसे हल करना सार्णिक का उप्योग करते हुए त्रिबुज का क्षित्रफल निकालना आवियो का व्यूत क्रम निकालना सार्णिक और आव्यूव का उप्योग करके समिकरन निकाई को हल करना सार्णिक यदि हम एक संख्या या फलन का प्रतिक वर्क आव्यूव के साथ संबंध कराते हैं तब उस आव्यूव को आव्यूव का सार्णिक कहते हैं एक आवियो जो की वर्ग नहीं है, साणिक नहीं होता। माना की A बराबर AIJ, एक N कोटी का वर्ग आवियो है। तब A के साणिक को निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है। माना की A बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती P, Q, दूतिय पंक्ती RS है। तब A का साणिक को इस प्रकार लिखा जा सकता है। एक कोटी के आवियो का साणिक, माना की A बराबर A11, कोटी A का एक वर्ग आवियो है। अवियव A11 को A के साणिक के मान के रूप में परिभाशित किया जाता है। A का साणिक बराबर A11, उधारनार्थ, यदि A बराबर मैनस पांच है, तब A का साणिक बराबर मैनस पांच। दूइतिय कोटी के एक आवियो का साणिक, माना की A पराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती A, B, दूइतिय पंक्ती CT, साणिक को इस प्रकार प्राप्त किया जाता है। निले का मतलब धनात्मक, प्लस 80, लाल का मतलब रनात्मक, माइनस B सी, अथा A का सानिक पराबर A कुणा D, माइनस B कुणा C, तीन क्रोस तीन कोटी के एक आवियो का सानिक, माना की A पराबर पंक्ती अनुसार, प्रथम पंक्ती A11, A12, A13, द्यूदिय पंक्ती A21, A22, A30, त्रिदिय पंक्ती A31, A32, A33, प्रथम पंक्ती का उप्योग करके कोटी तीन के सानिक का विस्तार निम्न प्रकार से किया जा सकता है। 4. त्रिदिय पंक्ती माइनस तीन, एक, तीन का सानिक ज्यात कीजे। हल, आवियू A बराबर पंक्ती अनुसार, प्रथम पंक्ती A11, A12, A13, द्यूदिय पंक्ती A21, A22, A23, त्रिदिय पंक्ती A31, A32, A33 के लिए। एका सानिक बराबर A11 गुण A22 गुण A23 माइनस A23 गुण A32 माइनस A21 गुण A31 गुण A31, प्लस A13 गुण A21 गुण A32 माइनस A22 गुण A31 दिये गाई प्रश्ण में आवियू A बराबर पंक्ती अनुसार, प्रथम पंक्ती 3, 0, माइनस एक, द्यूतिय पंक्ती 2, माइनस 5, 4, त्रितिय पंक्ती, माइनस 3, 1, 3 अता, एका सारनेक बराबर 3 गुण A-5 गुण A3 माइनस 4 गुण A1 माइनस 0 गुण A2 माइनस 4 गुण A-3 प्लस माइनस 1 गुण A2 गुण A1 माइनस 5 गुण A-3 बराबर 3 गुण A-15 माइनस 4 माइनस 0 गुण A6 गुण A2 गुण A2 माइनस 15 बराबर 3 गुणा माइनस 19 माइनस 0 गुणा 18 प्लस माइनस 1 गुणा माइनस 13 बराबर माइनस 57 प्लस 0 प्लस 13 बराबर माइनस 44 सार्णिकों के गुण धर्म गुण धर्म एक सार्णिक का मान आप परिवर्थित रहता है यदि उसकी पंक्तियों और स्तंभों को परस पर परिवर्थित कर दिया जाए गुण धर्म दो यदि एक सार्णिक की कोई दो पंक्तियों या स्तंभों को परस पर परिवर्थित कर दिया जाए, तब सार्णिक का चिन्न परिवर्थित होता है. गुण धर्म तीन यदि एक सार्णिक की कोई दो पंक्तियां अत्वाइस तंब समान हैं, तब सार्णिक का मान शुन्य होता है गुण धर्म चार यदि एक सार्णिक की किसी एक पंक्ती अत्वास्तंब के सभी अव्यव का गुणा एक अचर राशी केसे किया जाता है तब उस सार्णिक का गुणा केसे हो जाता है गुण धर्म 5 यदि एक सार्णिक की किसी पंक्ती अत्वास्तंब के कुछी या सभी अव्यव दो या अधिक पदों के योगभल के रूप में व्यक्त हो तब उस सार्णिक को दो या अधिक सार्णिकों के योगभल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है गुण धर्म 6 यदि एक सानिक की किसी पंग्ती या इस्तंभ के प्रतेक अव्यब में दूसरी पंग्ती या इस्तंभ के संगत अव्यबों के समान गुणजों को जोर दिया जाता है, तो सानिक कमान वही रहता है उधारण सानिक के गुण धर्मों का उप्योग करते हुए निम्न का मोल यांकन कीजिए हल, हमें निम्न लिखे ग्यात है प्रतंभ इस्तंभ से साथ को उबैनिश्टि लेने पर इस्तंभ एक तथा दो समान है अता सानिक का मान शुन है बड़ाबर साथ गुणा शुनने बड़ाबर शुनने निम्न लिखित सानिक का मान ग्यात कीजिए हल, माना की डिल्टा निम्न लिखित के बड़ाबर है संक्रिया आर एक अप्रोचिस टू आर एक प्लस आर दो प्लस आर तीन का उप्योग करके हमें प्राप्त होता है प्रथम पंक्ती के सभी अव्यव शुने हो जाते हैं, इसलिए सानिक का मान शुने है त्रिभुज का क्षित्रफल त्रिभुज ABC का क्षित्रफल जिसके शिर्ष बिंदू A, X1Y1 B, X2Y2, C, X3Y3 है एक पटा दो, X1 गुणा Y2-Y3 प्लस X2 गुणा Y3-Y1 प्लस X3 गुणा Y1-Y2 है इसे निमन प्रकार से एक सानिक के रूप में लिखा जा सकता है इस मर्णिये तत्थे चित्रफल हमेशा एक धनात्मक राशी होती है इसलिए चित्रफल के लिए हम हमेशा सानिक के निर्पेक्ष मानों को लेते हैं बिन्दू A, B तथा C समरेके हैं यदि तिर्भुज A, B, C का खित्रफल चुनने हो उधारन सानिक का उप्योग करके उसे तिर्भुज का खित्रफल क्यात कीजे जिसके शीर्ष बिन्दू माइनस तीन पांच, तीन माइनस छे और साथ दो हैं हल शीर्ष बिन्दू माइनस तीन पांच, तीन माइनस छे और साथ दो वाले तिर्भुज का खित्रफल निम्नसानिक त्वारा दिया जाता है आता इसकी गणना करके हल करने पर हमें 46 प्राप्त होता है वान्चुनिये तिर्भुज का खित्रफल 46 वर गई काई है उपसानिक और सहखंड सानिक का उपसानिक वो सानिक है जो उसी पंक्ती और उसी इस्तंब में सभी अव्यवों को हटाने के बाद बच जाता है उधारनार्थ निम्नलिकित सानिक में ए एक का उपसानिक ये है सहखंड एक अव्यव के सहखंड संगत उपसानिक है जिनका माइनस एक की खाद M प्लस N से गुणा किया जाता है जहां M और N पंक्तियों और इस्तंबों की संख्या हैं जिनमें अव्यव नहित होते हैं उप्रोक्त सानिक में अव्यवों A1, A2, A3, B1, B2, B3 इत्यादी जिनहें इत्यादी के रूप में प्रधर्शित किया जाता है कि सहखंड के एकांतर रूप से संगत उपसानिक हैं जिनका फ्लस एक तथा माइनस एक से गुणा किया जाता है उधारण निवन में अव्यव के सभी उपसानिक और सहखंड ग्याद कीजे हल माना की A11 बराबर 4 A12 बराबर 3 A13 बराबर 1 A21 बराबर 1 A22 बराबर 3 A23 बराबर 2 A31 बराबर 2 A32 बराबर 1 A33 बराबर 5 M11 बराबर A11 का उपसानिक बराबर है निमन के जो बराबर है 15 घटा 2 जो की बराबर है 13 के capital M12 बराबर A12 का उपसानिक बराबर है निमन के जो बराबर है 5 घटा 4 जो की बराबर है 1 के capital M13 बराबर A13 का उपसानिक बराबर है निमन के जो बराबर है 15 घटा 1 के जो की बराबर है 14 के capital M22 बराबर A22 का उपसानिक बराबर है निमन के जो बराबर है 20 घटा 2 जो की बराबर है 18 के capital M23 बराबर A23 का उपसानिक बराबर है निमन के जो बराबर है 4 घटा 6 जो की बराबर है घटा 2 के capital M31 बराबर A31 का उपसानिक बराबर है निमन के जो बराबर है 6 घटा 3 जो की बराबर है 3 के Capital M 32 बराबर A 32 का उपसांड़िक पराबर है निम्न के जो बराबर है 8 घटा 1 जो की बराबर है 7 के Capital M 33 बराबर A 33 का उपसांड़िक पराबर है निम्न के जो बराबर है 12 घटा 3 जो की बराबर है 9 के सैखंड निम्निलिकित है आवियोका से खंडच और व्यूत्करम माना की कैपिटल ए बराबर AIJ एक वर्ग आवियो है कैपिटल ए के से खंडच को आवियो कैपिटल AIJ के परिवर्थ के रूप में परिभाशित किया जाता है जहां सारणिक कैपिटल ए में कैपिटल ए आई जे अवियव AIJ का से खंड है इसे कैपिटल ए के सहखंडच के रूप में निरूपित किया जाता है। इस प्रकार कैपिटल ए का सहखंडच बराबर कैपिटल ए आई जे के सहखंडों के आव्यू का परिवर्थ है। आव्यूत करम्णिये आव्यू। माना की कैपिटल ए एक वर्ग आव्यू है। आव्यू। ए आव्यूत करम्णिये आव्यू कहलाता है। यदि ए का सारणिक बराबर शूने है। यदि ए का सारणिक शूने के बराबर नहीं है तब आव्यू को व्यूत करम्णिये कहा जाता ह उधारण एका सैखंडज ग्यात कीजिये जहां ए पराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती एक दो दुईतिय पंक्ती तीन चार है हल दिया गया आव्यू निम्न है आव्यू एके सैखंड है एक्यारा बराबर चार एबारा बराबर माइनस तीन एक्कीस बराबर माइनस दो एबाईस बराबर एक अतैव एके सैखंडज बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती चार माइनस दो दुईतिय पंक्ती माइनस तीन एक है एक आव्यू का सहखंड़ और व्यूतक्रम प्रमाए एक यदि capital A कोई वर्क आवियू है तब capital A कुणा capital A का सहखंदच पराबर capital A का सहखंदच गुणा capital A बराबर capital A साणिं कुणा I, जहां I तसमख आवियू है प्रवाय दो यदि A और B समान कोटी के विद्क्रम्रिये आवियू हैं तब A B तथा B A भी समान कोटी के विद्क्रम्रिये आवियू होंगे प्रबैं तीन आवियूं के गुणन का सारणिक उनके सम्बंदित सारणिकों के गुणन के वराबर होता है अर्थात कैपिटल A B का सारणिक वराबर कैपिटल A का सारणिक गुणा B का सारणिक जहां कैपिटल A और कैपिटल B समान कोटी के दो वर्ग आवियू हैं प्रमय चार एक वर्ग आव्यू ए के व्युद्ग्रम का अस्तित्म है यदी और केवल यदी ए एक व्युद्ग्रम लिए आव्यू हो एका व्युद्ग्रम पराबर एक बटा एका सार्णिक गुणा एका सैखंड़ज उधारण ए बराबर पंग्ती अनुसार प्रथम पंग्ती दो पांच दुईत्य पंग्ती माइनस तीन एक का व्युद्ग्रम ग्याद कीजिए हल दिया गया आवियू निवने है कैपिटल एका सार्णिक बराबर दो माइनस पांच गुणा माइनस तीन बराबर सत्रा जोकी शूने के बराबर नहीं है अता कैपिटल एका व्युद्ग्रम अस्तित्व में है आवियू के सैखंड है कैपिटल एक्यारा बराबर एक कैपिटल एक्यारा बराबर माइनस माइनस तीन कैपिटल एक्केस बराबर माइनस पांच कैपिटल एपाईस बराबर दो अतेव कैपिटल एका सह खंडच बराबर पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती एक माइनस पांच दुधिय पंक्ती तीन दो तथा कैपिटल एका व्युत्करम बराबर एक पटा सत्रा गुणा आवियो पंक्ती अनुसार प्रथम पंक्ती एक माइनस पांच दुधिय पंक्ती त साणिकों और आविहों के अनुप्रयोग संगत निकाए निकाए संगत कहलाता है यदीज के हलों का अस्तित्व होता है असंगत निकाए निकाए असंगत कहलाता है यदीज के किसी भी हलों का अस्तित्व नहीं होता है संगत्ता का माप्देंट एक दिये काए निकाए के लिए कैपिटल ए एक्स बराबर कैपिटल बी Capital X बराबर रहखिक समीकरन का Capital A व्यूत करम कुणा Capital B जहां Capital A एक वर्ग आवियो है संगत्ता और असंगत्ता के लिए हमारे पास निम्निलिखित माप्तेंड है 1. यदि सांडिक A शूनि के बराबर नहीं है तब निकाह संगत है तथा इसका हल आथवितिय है 1. यदि सांडिक A बराबर शूनि है एवं A कुणा B का सै खंड़ शूनि के बराबर नहीं है तब निकाह संगत है तथा इसका कोई हल नहीं है उधारण निगाह समीकरों को हल करने के लिए आव्यू विधी का उप्योग कीजिए x प्लस 2y बराबर 4 2x प्लस 5y बराबर 9 हल दिया है x प्लस 2y बराबर 4 2x प्लस 5y बराबर 9 निगाह समीकरों को दूतिय पंक्ती नौ, कैपिटल ए का साणिक पराबर पांच, माइनस चार बराबर एक, शूने के पराबर नहीं है। इस प्रकार कैपिटल ए वियुत क्रम्रियें है, एवं इसलिए इसका प्रतिलूम अस्तित्व में है। पंक्ती अनुसार आव्यो, कैपिटल ए का सैखंडच है, प्रथम पंक्ती पांच, माइनस तो, दूतिय पंक्ती माइनस तो, एक। Capital A का आव्योत्क्रम बड़ाबर एक गुणा आव्यू Capital A पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति 5 माइनस 2 दूधिय पंक्ति माइनस 2 एक. हमें ग्याद है कि A X बड़ाबर है B के. X बड़ाबर है Capital A का व्योत्क्रम गुणा B के. Capital X कमान रखने पर Capital A का व्योत्क्रम तथा Capital B आव्यू X पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति X दूधिय पंक्ति Y बड़ाबर आव्यू Capital A पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति 5 माइनस 2 दूधिय पंक्ति माइनस 2 एक कुणा आव्यू B पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति 4 दू पंक्ति 9 बराबर आवियूफ पंक्ति अनुसार प्रथम पंक्ति 2 दूइतिय पंक्ति 1 इस परकार x बराबर 2 y बराबर 1 है. क्या आप जानते हैं, जापानी गणी तक गे टका काजू सेकी कोवा ने सांडिक और उसके प्रसार को विक्सित किया. लापलास ने सांडिकों के प्रसार करने की व्यापक विधी दी. सारांश आईए, हमने जू कुछ सीखा है, उजे संक्षेप में दोराएं. यदि हम एक संख्या या फ्लन का प्रतीक वर्ग आवियों के साथ संबंध कराते हैं, तब उस अवियव को आवियों का सांडिक कहते हैं. सांडिक के गुण धर्म निम्ले लिखित हैं. सांडिक का मान आप परिवर्थित रहता है, यदि इसकी पंक्तियां और इस्तंभ परस पर परिवर्थित हों. यदि हम सार्णिक के कोई दो पंक्तियों अत्वा इस्तंभों को परस पर बदल दें तो सार्णिक का चिन बदल जाता है यदि सार्णिक के कोई दो पंक्तियां अत्वा इस्तंभ समान हैं तो सार्णिक कमान शूने होता है ज़ि हम एक सानिक की किसी एक पंक्ती अत्वा इस्तम्ब के सभी अव्यवों को एक अचर के से गुणा करतें तो सानिक कमान के गुणा हो जाता है? ज़ि एक सानिक की एक पंक्ती अत्वा इस्तम्ब के कुछ या सभी अव्यव दू या अधिक अव्यवों के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकते हों तो उस सानिक को दो या अधिक सानिकों के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है यदि एक सार्णिक की किसी पंक्ती या स्तंभ के प्रतेक अव्यव में दूसरी पंक्ती या स्तंभ के संगत अव्यवयों के समान गुर्जुन को जोड़ दिया जाता है तो सार्णिक का मान आपरिवर्तित रहता है सानिक के रूप में तिरिभुज का क्षिद्रभल इस प्रकार है सानिक का उपसानिक वो सानिक है जो उसी पंक्ती और उसी स्तंब में सभी अव्यवों को हटाने के पश्चाद बच जाता है एक अव्यव का सहखंड एक संगद उपसानिक और मैनस एक की खात M प्लस N का गुनन होता है जहां M और N पंक्ती और इस्तंब हैं जिसमें अव्यव नहित है सहखंड जग कैपिटल ए को आव्यू कैपिटल ए आई जे के परिवर्थ के रूप में परिभाशित किया जाता है जहां कैपिटल ए आई जे सानिक कैपिटल ए में अव्यव ए आई जे का सहखंड है एक वर्ग आव्यू कैपिटल ए वियुत करमणियें होता है यदि और किवल यदि Capital A वियुत करमरियें आवियो हो Capital A वियुत करम बराबर एक बटे Capital A का सांडिक गुणा Capital A का सह खंड़ज यदि सांडिक Capital A स्यून के बराबर नहीं है तब निकाए संगत है एवं इसका एक अध्वित्य हल है यदि सांडिक कैबिटल ए बराबर शुन है और सेखंड़ज कैबिटल ए कैबिटल बी बराबर शुन है तब निकाए संगत है एवं इसके कई अनंद हल हैं यदि सांडिक कैपिटल ए पराबर 0 है और सेखंड़ज कैपिटल ए कैपिटल बी 0 के पराबर नहीं है तब निकाए असंगत है एवं इसका कोई हल नहीं है